अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा से ghaata के नेक्स्ट मेगा एपिसोड में आप देखेंगे बिलाखिर इस हमजा ने अपनी अकल चलाई ली, क्योंकि पहले तो वो जोश से ही काम ले रहा था, लेकिन होश में तो अब आया है। वो सना के घर वालों से बदला लेने के लिए उसका इस्तेमाल करता है। मंगनी तो हो चुकी है, ऐसे में वालदा को हकीकत मालूम हुई, मगर ये हमजा बजिद है कि ये मंगनी नहीं टूटेगी, मैं शादी करूंगा तो सना से। और यहाँ पर दानिश है जो अपनी हदें पार कर चुका है, कागजात बनवा चुका है, रानी को दिखाता है, बस यहाँ पर ना तुम्हारी अम्मा का ऑटोग्राफ चाहिए। ये देख और सुनकर तो परेशान हो जाती है कि दानिश इतनी बड़ी चाल चलेगा जिसका इन्हें जरा ही अंदाजा नहीं था। और कितना गिरोगे तुम दानिश। तो इसी वक्त इसे डराने के लिए चाकू भी दिखाता है। रानी तो बहुत ज्यादा डर जाती है। अब जैसे दानिश यहाँ से गया तो रानी अपनी वालदा के पास आ जाती है, जबकि दूसरी जानिब हमजा की वालदा बिल्कुल राजी नहीं हो रही कि सना और इसकी शादी हो, और वो जानबूझकर इस बात का फायदा भी उठाना चाहता है। सना की उसे बात होती है, सना तो ये सुनकर परेशान हो गई, मुझे तो समझ नहीं आ रहा जब वो मान ही नहीं रही तो शादी होगी कैसे। तो बिलाखिर हमजा अपनी अगली चाल चलता है और उसे बताता है हम घर से भागकर शादी करेंगे। ये सुनकर सना तो हैरान और परेशान हो गई, मगर हमजा ने इसके अलावा उसके पास कोई और ऑप्शन ही नहीं छोड़ा। वो तो जानबूझकर ऐसा करता है कि इसके भाई ने रानी के साथ मेरे साथ चाल चली थी ना, आज मैं वही चाल चल के इन्हें रुसवा करूंगा। यूं कहो इनकी बर्बादी तो अब शुरू हुई है। अब हमजा उसे क्या मनाता है, क्योंकि इस सना के पास तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। ये सना तो हमजा के लिए मर मिटने के लिए तैयार है। तभी वो इस बात के लिए आमादा हो जाती है कि हाँ हम भाग कर शादी करेंगे। ये दोनों ही मिलकर प्लानिंग कर लेते हैं घर से भाग जाने की। जबकि यहाँ पर दानिश अब आया है रानी की वालदा के पास, उन्हें वो पेपर्स देता है सिग्नेचर के लिए और साथ ही साथ चाकू दिखाकर डराता भी है। रानी की वालदा डरी तो हैं, मगर उन्होंने इनकार कर दिया, तुम जो चाहे कर लो, मैं इन कागजात पर साइन नहीं करूंगी। ये सुनकर तो इस दानिश की वालदा को गुस्सा आ जाता है। कहा था ना ये साजिदा बड़ी टेढ़ी खीर है, आसानी से मानने वाली नहीं है। तो सना आकर तमाशा देखती है, हो सकता है इसी वक्त इन सबको मसरूफ देखकर ये सना यहाँ से भाग जाने का इरादा कर ले। यूं होप सो पेपर्स पर सिग्नेचर नहीं हो पाते, तो इतने में हमजा की फैमिली यहाँ पे आती है। तो जल्दी जल्दी से साजिदा बेगम जो कि सिग्नेचर तो कर ही नहीं रही, दानिश इन्हें मजीद अजियत देने के लिए मुंह पर टेप बांध कर कमरे में बंद कर देता है और इन्हें अंधेरे में ही छोड़ देता है। और यहाँ पर सना बिल आखिर घर से भाग गई और अब हमजा लेगा गिन गिन कर बदले। इस सना को हमजा अपनी मर्जी से भी रखेगा और ये दानिश और उसके घर वाले पल पल इसे देखकर अजियत में आएंगे, क्योंकि इस सना को कोई और नुकसान पहुंचाए ना पहुंचाए, इसने खुद को ही नुकसान पहुंचाते रहना है। और तब ये दानिश कुछ करना चाहे भी तो नहीं कर सकेगा, क्योंकि तब इस हमजा के पास भी नाम होता है, ये मेरी बीवी है, मैं जो चाहे मर्जी सलूक करूं इसके साथ। तो होप सो व्यूअर्स आने वाले एक साथ काफी इंटरेस्टिंग होने वाली हैं।